जब डेली में मेरी पोष्टिंग ही थी फर्स्ट कोष्टिंग में जोइन किया तो देली के एक ब्रांच में मेरी चानक के अपुडी में वो ब्रांच होगा खालता जब मैं वहां पर आया था तो आते ही उस टैम में इसी 814 इंडियन एर्लाइंस के एर्क्राफ्ट थी उसको पाकिस्तान के कुछ लोग हैजेकर्स लोगों ने हैजेक कर लिया तो जब काठमान्दू से वो फ्लाइ की थी तो उसको डेल ही आना था लेकिन वो डेल ही नहीं आ करके उसको ये लोग भाले पाकिस्तान ले गए फिर कोई पैसेंजर्स को एक यामिन करना था 179 पैसेंजर्स थे 11-12 प्रियूज थे विक्टिम्स थे कुछ लोगों तो हैजेकर्स ने मार भी दिया एक दो लोग इंजेर्ड भी हो गए थे तो इन्वेस्टिकेशन का दैड़ा काफी था तो उसमें हम लोग और उसी सिलसले में म और ऐसे मेंटर लोग मिले उस सिलसले में एक हमारे डिरेक्टर से रिटार हुए हैं स्री एम नराइनन साहब के हमारे SP हुआ कर देते उस ते उन से काफी सिखने का मुखा मिला था उन्होंने काफी अच्छा से गाइड किया था तो कि आपके पास अगर ऐसे एक्सपरियंस अफिसर मिल जाएं जो आपको तो कि CPI में बहुत सारे complicated cases को solve करना आपको ऐसी हालात में आपको अगर training ठीक से नहीं मिली field में भी और branch में भी और training academy में भी तो फिर आप उस धंग से case को solve नहीं कर पाएंगे एक challenging job होता है तो हमारी first posting वहीं Delhi में थी Delhi के बाद वहीं सिलसला चलता रहा काफी cases में investigation हमने किया बहुत सारे cases investigate किया murder cases थे, rape case था, fake encounter cases थे, bomb blast cases थे, एक अजुध्या राम मंदिर बावरी मस्जिद revolution case का भी trial उस time में चल रहा थे के लोग NTSC write cases थे, बुराने cases, 1984 का cases 2006 में आया था, तो हम लोग उसको investigate किये थे और यह सिलसला जाड़ी रहा अभी तक चलिये में और उसमें actually all over India jurisdiction होता है cases, जब कोई case आता है, तो आपको कैसे उसे tackle करना है, आपको हुनर आनी चाहिए, कैसे how will you start and how will you finish, तो यह हुनर सब सीखने का मौका मिला था शुरू में